Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
चुनाव आयोग ने शनिवार को आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। इसके मुताबिक उत्तर प्रदेश में 10 फरवरी से 7 मार्च के बीच सात चरणों में मतदान होगा। हालांकि इस दौरान चुनाव आयोग ने कहा है कि किसी भी राज्य में रैलियों और रोड शो के आयोजन की इजाज़त नहीं होगी। आयोग के इस फैसले से समाजवादी पार्टी के प्रमुख Akhilesh यादव खासा नाराज दिखे। आयोग ने कहा कि इन चुनाव में 15 जनवरी तक किसी भी नुक्कड़ सभा व साइकिल रैली या बाइक रैली और पदयात्रा जैसी चीज़ों पर रोक नहीं रहेगी, रोक रहेगी। आयोग ने कहा कि केवल डिजिटल रैलियों को प्रोत्साहन दिया जाएगा। इसको लेकर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh यादव ने शनिवार को कहा कि अगर चुनाव आयोग यूपी विधानसभा चुनाव 2022 में राजनीतिक दलों दलों के लिए वर्चुअल रैलियों के पक्ष में है तो आयोग को इसे भी सभी राजनीतिक दलों के लिए एक समान खेल मैदान बनाना चाहिए। Akhilesh यादव ने कहा कि पहली बार कोरोना के समय में इस तरह से चुनाव हो रहा है। आयोग ने कई तरह के नियम बनाए हैं, लेकिन वर्चुअल रैलियों की हम बात करें तो आयोग को उन पार्टियों के बारे में भी सोचना चाहिए जिनके पास वर्चुअल रैली के लिए पर्याप्त इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। Akhilesh यादव ने कहा कि चुनाव आयोग को विपक्षी दलों को टीवी पर अधिक समय देना चाहिए और यह फ्री में मिलना चाहिए। भाजपा के पास पहले से ही बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर है, इलेक्शन बॉन्ड भी उन्हीं के उन्हीं के साथ है, सबसे ज़्यादा मिलते हैं। विपक्ष पार्टियों को भी कहीं ना कहीं स्पेस मिलना चाहिए। भाजपा पर तीखा हमला बोलते हुए Akhilesh यादव ने कहा कि पंचायत चुनाव में लोगों ने देखा था कि भाजपा के कार्यकर्ता अधिकारी बन गए थे। कोरोना के काल में लोगों ने देखा था कि कैसे लोगों के परिजनों को ऑक्सीजन नहीं मिले और बिस्तर नहीं मिले। चुनाव आयोग को शक्ति सरकार के लिए रखनी चाहिए, वहीं मनमानी करती है। 10 मार्च को भाजपा का सफाया हो जाएगा। चुनाव आयोग द्वारा नई दिल्ली में चुनाव कार्यक्रम की घोषणा से कुछ घंटे पहले लखनऊ में एक संवाददाता सम्मेलन में Akhilesh यादव ने कहा कि चुनाव आयोग को राजनीतिक दलों को कुछ फंड देना चाहिए ताकि वे राजनीतिक दल एक कदम आगे बढ़े, बुनियादी ढांचा तैयार करें, क्योंकि हम भाजपा के बुनियादी ढांचे के साथ मुकाबला नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम अपील करते हैं कि चुनाव आयोग को राजनीतिक दलों को सरकार से कुछ फंड दिलवाना चाहिए ताकि लोकतांत्रिक व्यवस्था में सभी राजनीतिक दल जिनके पास भाजपा की तरह मजबूत नहीं है वे मुकाबले करने में सक्षम हो पाए। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.